पच्चीस नो दोजार चोबिस को रात करीब नो बजे थाना डाबरी में PCR कॉल आई, SHO डाबरी क्रेग टीम और आईयों के साथ मदर धेरी बिंदापूर पहुंचे, पता चला की घायल को PCR दोरा आई, G.I. अस्पताल ले जाये गया, शिकायत करता गोबिन उर्फ बिशाल पुतर सुखबीर, निवासी गली नंबर आट प्राजापूरी, उम्र 22 वर्स ने दिर पताया कि सेक्रिटी काइट के तौर पर काम करता है, पच्चीस नो दोजार चोबिस की शाम को वह जेजे कालोनी बिंदापूर में रिक्षा इस्टेंड पर 20,000 रुपे लेकर पुरान मस्तभा के पास एक देशी पिस्टोल थी, और विजे ये कार्तिक बबु के पास लाटी थी, मस्तभा ने पिस्टोल मुझ पर तांदी लेकिन पिस्टोल नहीं चली और मुस्तफा ने पिस्तोल के बट से मेरे सिर परमारा और अन्य लड़कों ने मुझे पर लाठी से हमला किया और कार्तिक और भिजे ने मुझे पकड़ लिया और बब्बू और मुस्तफा ने मेरी जेव से 20,000 रुपे निकाल लिये और वैसा भी भाग गए गटना की गंबीरता को देखते हूँ थाना डाबरी की टीम को मामले को सुलजाने और आरोपियों के जल से जल पकड़ने का काम सोप गया इस्पेक्टर बीरेंदर सींग, S.H.O. डाबरी की नेतरत्व में एक समरपर टीम जिसमें S.I. संकर, S.I. धरमेंदर, S.C. बंसी धर, S.C. सेर सींग, H.C. राजेंदर, H.C. बब्बू सींग, H.C. निहाल शामिल थे जिसने शिरी ईशान भारदवाज, S.C. डाबरी की देखरेक में शिरी अंकित सींग, IPS, D.C. डौरका जिले की नेतरत्व में काम समला टीम ने S.O.C. का दोरा किया और तक्नीकी और मैनुवल रूप से अपराद इससल का दिर्श्रेशन किया टीम ने तक्नीकी और मैनुवल निगराली के आधार पर आरोपियों पर नजर रखना शुरू किया आरोपियों को पकड़ने के लिए दिल्ली दिल्ली NCR में कई चापे मारे गए लेकिन वे बार बार अपना ठिकाना बदल रहे थे सूचना के अनुशार टीम उक्तिसान पर पहुंची और गंदा नाला आधर्श अपार्टमेंट सोलंकी मारके दाबरी के पास जाल बिशाया और गुप्त सूचना देने वाले की निशान देही पर टीम ने आरोपियों इसमें रोहित उर्फ बाबा, साहिल कार्टिक, रोहित उर्फ पोली, शमसाद अली उर्फ बब्बू, उर्फ लंबू को गरफतार कर लिया अतीक मलिक की रिपोर्ट